हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। मैं आज आपको मूंगफली का हलवा बनाना सिखाऊँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हम 200 ग्राम मूंगफली को भूनकर छिलका उतार कर रख लिए हैं। मावा है 50 ग्राम, एक चम्मच घी है, 50 ग्राम चीनी है, पानी है और कटा हुआ बादाम है महीन। तो चलिए शुरू करते हैं। मिक्सी में डाल के भुना हुआ मूंगफली है उसको हम डाल के पीस लेंगे। फिर हल्का पानी दे के इसको महीन पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए इस प्रकार का पेस्ट हमको तैयार करना है। फिर हम गैस को ऑन करेंगे और कढ़ाई को गर्म करेंगे और कढ़ाई में पानी डालेंगे आधा कप और फिर उसमें हम चीनी डाल देंगे। चीनी डाल के इसको चलाएंगे। देखिए चाशनी अब हमारा तैयार हो चुका है। इसको हम चेक कर लेते हैं प्लेट में डाल के। देखिए ये जम रहा है। इस प्रकार का चाशनी हमको तैयार करना है। अब इसमें हम मावा डाल देंगे। मावा डालने के बाद इसको अच्छी तरह मिला देंगे। फिर इसमें मूंगफली का पेस्ट था वो डाल देंगे। वो डालकर उसको चलाएंगे। फिर एक चम्मच घी था वो डाल देंगे। घी डालने के बाद चार पाँच मिनट तक चलाएंगे। अब हमारा हलवा रेडी हो चुका है। हम गैस को बंद कर दिए हैं। प्लेट में हम घी लगा के रखे हुए हैं, उसमें हम हलवा डाल देंगे और ऊपर से कटा हुआ बादाम छिड़क देंगे। हलवा हमारा रेडी हो चुका है। मूंगफली का हलवा बहुत ही पौष्टिक होता है। इसमें कैल्शियम बहुत ज़्यादा पाया जाता है, साथ ही बहुत टेस्टी लगता है। अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you.